कक्षा ग्यारहवीं के जिस अध्याय को लेकर आज हम पढ़ने पढ़ाने जा रहे हैं, उसका शीर्षक है नागरिकता। नागरिकता अर्थात citizenship. Citizenship. हमने अपने राजनीति शास्त्र के अध्ययन के तहत या नागरिक शास्त्र के अध्ययन के तहत हमने कई शब्द सीखे, जैसे स्वतंत्रता, बंधुत्व, लोकतंत्र, उसके अलावा धर्मनिरपेक्षता, सार्वभौमिकता, अधिकार आदि आदि। और इनमें से कुछ शब्दों के अर्थों का गहन अध्ययन भी किया है। कक्षा दसवीं में जो विषय था, जिसके तहत हम राजनीतिक संबंधी विषयों को पढ़ते थे, वह कहलाता था सिविक्स, नागरिक शास्त्र। सिविक्स अर्थात हिंदी में जिसे आप कहते थे नागरिक शास्त्र। नागरिक शास्त्र वह विषय जिसका संबंध नागरिक से है। तो प्रश्न ये उठता है कि नागरिक का अर्थ क्या है। अंग्रेजी अनुवाद तो मैंने बता दिया, citizenship, या नागरिक का अर्थ होगा सिटीजन। आपके मन में सवाल आ रहा होगा कि ये नागरिक शब्द हम लोग दिन प्रतिदिन रोज सुनते हैं, तो इसका कोई विशेष इसके अध्ययन की जरूरत नहीं, क्योंकि नागरिक मतलब जो भी भारत में रह रहा है वो नागरिक है। क्या वास्तव में ऐसा है, या हम में से कुछ लोग शायद नागरिक ना हों, हम में से कुछ लोग नागरिक की श्रेणी में नहीं आते हों, और यदि नागरिक की श्रेणी में नहीं आते हैं तो क्या ऐसा हो सकता है कि हमने से कुछ लोग यहाँ रहते हुए नागरिक नहीं हैं, रह रहे हैं, निवासी हैं, लेकिन नागरिक नहीं हैं। साथ ही यदि नागरिक नहीं है तो इसके मायने क्या हैं, नागरिक ना होने का क्या तात्पर्य है। दूसरे शब्दों में नागरिक और उसका उल्टा यदि हम बोलें गैर नागरिक, नागरिक और गैर नागरिक। तो नागरिक और गैर नागरिकों में क्या अंतर है, कैसे जाना जाए, किस तरह का अंतर है? शारीरिक रूप से दोनों समान हैं। तो किस तरह से जाना जाए कि यह व्यक्ति गैर नागरिक है और क्यों है? गैर नागरिक है क्यों वो? यहाँ का निवासी रहते हुए भी, यहाँ का, यहाँ पे कई वर्षों से रहते हुए भी वह नागरिक नहीं है। ये एक प्रश्न आपके मन में उठना चाहिए, कौतूहल होना चाहिए कि क्या हम में से कोई ऐसा भी है जो गैर नागरिक है? ये सवाल बहुत अहम है। नागरिकता, Citizenship एक बहुत बहुत अहम सवाल है। इसके क्या मायने हैं? आज इस अध्याय में हम उसे समझने की कोशिश करेंगे। इसके साथ ही और भी जो कुछ सवाल मन में उठते हैं, उसका भी हल जानने की कोशिश करेंगे, जिसका संबंध नागरिक या नागरिकता से है। और किस तरह के सवाल उठते हैं? नागरिक से संबंधित और क्या-क्या उत्तरों की खोज हम इस अध्याय में करने जा रहे हैं। जैसा मैंने कहा, क्या हर निवासी नागरिक होता है? दूसरा सवाल आता है, क्या सभी नागरिक एक जैसे होते हैं? दूसरे शब्दों में, क्या सभी नागरिकों को राजनैतिक दृष्टि से, संवैधानिक दृष्टि से एक नजरिए से देखा जाता है, या नागरिकता के भी प्रकार होते हैं? और यदि हैं तो क्या-क्या प्रकार हैं? और फिर ऐसा प्रकार प्रकार क्यों है? हमारी आपकी नज़र में अभी तक नागरिक यानी नागरिक, जो मैं हूं जैसा वैसे ही आप हैं, पर ऐसा नहीं है। हम उसके बारे में भी जानेंगे। अगला जो सवाल आता है कि बार-बार हमने सुना एक दो वर्ष पूर्व नागरिकता को लेकर देश भर में कुछ घटनाएं हुई थी, जिसमें एनआरसी एक शब्द आया था, फिर एक शब्द आता है नॉन रेसिडेंट इंडियन एनआरआई, जिसे हिंदी में कहते हैं अप्रवासी भारतीय। अप्रवासी भारतीय, क्या ये नागरिक हैं? यदि हैं तो किस रूप में, और नहीं हैं तो कैसे और क्यों और क्या अंतर है?
नागरिकता को लेकर जो पिछले गत दो तीन वर्षों में जो देश भर में जो घटनाएँ हुई, उसके मायने क्या थे? क्यों ये नागरिकता का मुद्दा गत दो तीन वर्षों में इतना गहराया? आखिर इसकी ज़रूरत क्या थी? नागरिकता के मुद्दे को लेकर जो इतना बवाल मचा, शोरगुल हुआ, क्या ये ज़रूरी था? इसके मायने क्या हैं? ये भी एक सवाल उठता है। उसमें आपने पढ़ा होगा समाचार पत्रों में कि कुछ लोगों को नागरिकता से वंचित किया जा सकता है। तो क्या नागरिकता ऐसी चीज़ है जो जिसे वंचित भी कर सकें? और यदि वो वंचित है तो क्या वो निवासी नहीं है? निवासी नहीं है तो कहाँ जाएगा? किसी न किसी, कोई न कोई जगह तो उसकी ठौर होगी। तो वो उसका क्या तात्पर्य है? तो वो जो जिस संदर्भ में मैं बात कर रहा हूँ गत दो तीन वर्षों की घटनाओं की, वो नागरिकता को लेकर थी, एनआरसी। उसके बाद अप्रवासी भारतीय एनआरआई। उसके आगे और कुछ सवाल मन में आता है कि हम में से यदि कुछ लोग नागरिक नहीं हैं तो कौन-कौन नहीं हैं? कौन लोग हैं जो नागरिक नहीं हैं? ये एक बहुत बड़ा बिंदु है। और क्यों नहीं है? और शंका होने लगती है कि नागरिक नहीं हैं तो ये कहाँ रहेंगे, कहाँ के रहने वाले हैं, मैं तो नागरिक हूँ कि नहीं, ये चिंता होती है। और यही गत तीन, दो तीन वर्षों की जो घटनाक्रम थी जिसका मैं जिक्र कर रहा हूँ, उसमें यही सवाल बहुत लोगों के मन में था कि मैं नागरिक हूँ कि नहीं, और नागरिक हूँ तो कैसे साबित करूँ, नहीं हूँ तो कैसे साबित करूँ, और नहीं हूँ तो इसके लिए क्या मायने हैं मेरे, इसके मेरे लिए क्या मायने होंगे। इसी नागरिकता से संबंधित सवालों की श्रृंखला में अगला सवाल जो आपके मन में आना चाहिए, आता होगा, वो है पासपोर्ट क्या है। पासपोर्ट हम सबके पास तो नहीं है। पासपोर्ट सामान्यतः उन लोगों के पास है जो विदेश यात्रा करते हैं। तो जिनके पास पासपोर्ट नहीं है वो नागरिकता से कैसे जुड़े हुए हैं, उनका अस्तित्व नागरिकता के सवाल से कैसे जुड़ा हुआ है। अगला सवाल आता है जो समाचार पत्रों में हम लोग बार-बार पढ़ते हैं, वो है कि दोहरी नागरिकता।
ड्यूअल सिटीजनशिप, एक तो सवाल अभी तक जो उठ रहा था वो कि मैं नागरिक हूँ कि नहीं कहीं का। अब ये दूसरा सवाल भी आने लगा है कि कुछ लोग दो जगह के नागरिक हैं। दो जगह के नागरिक का तात्पर्य क्या है? मैं रायपुर का नागरिक और बिलासपुर का नागरिक हूँ, ऐसा होगा क्या? या दो जगह के नागरिक का अर्थ क्या ये है कि मैं छत्तीसगढ़ का नागरिक हूँ और मैं उत्तर प्रदेश का नागरिक हूँ, दो जगह का नागरिक हूँ, ऐसा है क्या? उसके मायने क्या हैं? या शहरों को छोड़ दें, राज्यों को छोड़ दें, तो क्या ये माने कि दो जगह की नागरिकता मतलब मैं भारत का नागरिक हूँ और छत्तीसगढ़ का नागरिक हूँ, तो क्या मैं छत्तीसगढ़ का नागरिक हो सकता हूँ? ये बोलना उचित है? बहुत बड़ा एक सवाल है कि क्या ऐसा होता है क्या ड्यूअल सिटीजनशिप, जिसे दोहरी नागरिकता कहते हैं, उसमें मैं, हम लोग तो जानते हैं हम भारत के नागरिक, हमारे संविधान का जो प्रस्तावना है उसमें लिखा हुआ है हम भारत के नागरिक, उसके आगे कहीं ऐसा नहीं लिखा है कि हम भारत के और छत्तीसगढ़ के नागरिक, हम भारत के और पंजाब के नागरिक, ऐसा नहीं लिखा। तो इसका क्या मायने हैं? तो क्या ये दोहरी नागरिकता है या दोहरी नागरिकता का दो देशों से संबंध है? मैं भारत का नागरिक हूँ और साथ ही साथ क्या किसी मैं अन्य देश का भी नागरिक हो सकता हूँ और दोनों जगह का नागरिक हो सकता हूँ? तो क्या ये दोहरी नागरिकता होगी? और यदि हो सकता हूँ तो इसके क्या मायने हैं मेरे लिए? लोग दोहरी नागरिकता रखते हैं ये तो आपको मालूम होना चाहिए, तो क्यों रखते हैं? ऐसी क्या ज़रूरत है और इसका प्रावधान ही क्यों किया गया है? ये भी एक अगला सवाल है। फिर उसके साथ आप देखेंगे कुछ, यदि मैं कुछ उदाहरण दूं आपको नागरिक के संबंध में, कुछ प्रसिद्ध व्यक्तियों के, प्रसिद्ध या कहना चाहिए जो बहुत ज़्यादा बदनाम हैं, ऐसे बदनाम प्रसिद्धि जिन्हें मिली है। आ, एक यदि शोएब मलिक पाकिस्तान का क्रिकेट खिलाड़ी है, उसने विवाह किया है भारत की टेनिस खिलाड़ी सानिया मिर्ज़ा से। अब सानिया मिर्ज़ा ने पंजाब पाकिस्तान के व्यक्ति शोएब मलिक से विवाह किया, तो अब वो कहाँ की निवासी हैं? निवासी जहाँ की भी हों वो नागरिक कहाँ की हैं? किस देश के संविधान के तहत उनकी गतिविधियाँ संचालित होती हैं?
क्या वो दोनों जगह नौकरी कर सकती हैं? दोनों जगह वो वोट डाल सकती हैं? पाकिस्तान और भारत दोनों जगह क्या वो चुनाव में खड़ी हो सकती हैं? भारत में जो संवैधानिक अधिकार हमको मिले हुए हैं, छह अधिकार, और पाकिस्तान में कुछ अन्य अधिकार मिले हों, तो क्या वो दोनों जगह के अधिकारों का आनंद ले सकती हैं? क्या मायने हैं? इसके बाद इनका जो, इनकी जो पुत्री हुई है, इनका जो संतान हुई है, वो संतान कहाँ का नागरिक है, ये अगला मुद्दा है। संतान भारत में हुआ, लेकिन इसके पिताजी पाकिस्तानी हैं, तो बेटे की या बेटी की नागरिकता कहाँ की होगी, ये भी अगला सवाल है। और हम थोड़ा गहराई में जाएं तो एक सवाल और आता है कि भारत में कोई अपराध किया और बाहर भाग गया, ऐसा हुआ है ना कई उदाहरण। विजय माल्या, नीरव मोदी, पहले एक होता था चार्ल्स शोभराज, बहुत बड़ा अपराधी था। ऐसे कुछ लोग यदि भारत में अपराध किए हैं और बाहर चले गए हैं विदेश, तो क्या वे भारत के, तो हम उन्हें ला क्यों नहीं पा रहे हैं? क्या दिक्कतें आ रही हैं कि वर्ष दर वर्ष सरकार प्रयास करती है और वो भारत पकड़ के ला नहीं पा रही है? अंतर्राष्ट्रीय कानून का तो मुद्दा है ही है, लेकिन उसके साथ ही नागरिकता का मुद्दा है, इससे जुड़ा हुआ कि वो भारत के नागरिक हैं। यदि भारत के नागरिक हैं तो हम पकड़ के क्यों नहीं ला पा रहे हैं उन्हें? क्यों सरकार कई बार अपने को असहाय महसूस कर रही है इनको भारत में लाने में? क्या बाधाएं हैं? नागरिकता बाधा है क्या, या कुछ और दांव पेच खेले जा रहे हैं? मूल अर्थ ये कि ऐसे अपराधी जो बाहर चले गए हैं, इनके प्रश्नों का निराकरण, इनकी समस्या, इनके आ, इनको सजा ना देने के, दे पाने का एक कारण ये भी हो सकता है कि उसका संबंध नागरिकता के प्रश्न से जुड़ा है। इसके बाद एक और देखिए, आपने सुना प्रसिद्ध film actor Saif Ali Khan. Saif Ali Khan ने करीना करीना कपूर, करिश्मा कपूर जिससे भी विवाह किया है, कपूर परिवार के हीरोइन से, उनका जो, उनकी जो संतान है इंग्लैंड में पैदा हुई है, दोनों भारतीय, लेकिन संतान का जन्म इंग्लैंड में हुआ। तो अब क्या होगा? वो चूंकि उसका जन्म इंग्लैंड में हुआ, क्या वह इंग्लैंड का नागरिक है? यानी माँ बाप भारत के नागरिक, बेटा इंग्लैंड का नागरिक, क्या ऐसा हो सकता है? और क्या केवल जन्म लेने से ही वो वहाँ के नागरिक बन जाते हैं? या दोहरी नागरिकता होती है? या उन्हें इंग्लैंड की नागरिकता नहीं मिलेगी केवल जन्म के आधार पर? और आगे बढ़ते हैं। सवालों का अपार भंडार है नागरिकता को लेकर, और आपके मन में ये कौतूहलता कौतूहलता होनी चाहिए। आपको ये सवाल करना चाहिए कि इतने नागरिकता है क्या? क्योंकि इन सवालों के उत्तरों के अंतर्गत निहित है नागरिकता संबंधी समस्याएँ जो हैं उसकी समझ। विदेश के कई अधिकारी भारत में नौकरी कर रहे हैं और नौकरी करते करते उन्होंने कई वर्ष निकाल दिए, सात वर्ष, आठ वर्ष, दस वर्ष। भारत के कई अधिकारी यूएनओ में हैं, अमेरिका में काम कर रहे हैं, सरकार की तरफ़ से भेजे गए हैं, उनको भी आठ दस वर्ष हो गया है। वे कहाँ के नागरिक हुए? भारत से कई लोग कार्य करने जाते हैं बड़ी संख्या में विदेश। आप देखेंगे पंजाब के लोग, पंजाब की सिख जमात बड़ी भारी संख्या में कनाडा में है, तो वे नागरिक कहाँ के हुए? दक्षिण भारत में केरल, केरल का एक बहुत बड़ा तबका समुदाय मिडिल ईस्ट में है, मध्य पूर्व में, इस्लामिक डोमिनेटेड जो क्षेत्र है वहाँ पर वो नौकरी कर रहे हैं। ऐसे ही अमेरिका में बहुत सारे ऐसे प्रोफेशनल्स, IT professionals वहाँ पे नौकरी कर रहे हैं और बस गए हैं। ये बसने का क्या अर्थ है? कौन बस सकता है, कौन नहीं बस सकता विदेश जाकर? इसको लेकर एक बात और आप पेपर में, समाचार पत्रों में पढ़ते होंगे, एच आई बी वीसा या एच बी वन वीसा, जिसको लेकर अमेरिकी सरकार जब तब नई नई घोषणाएँ करती रहती हैं और समाचार पत्रों में आता है कि अब ये वीसा नियमों के बदलाव का अच्छा असर भारत की लोगों पर, बुरा असर भारतीय लोगों पर, नौकरी मिलेगी नहीं, बहुत सारी बातें होती। निष्कर्ष ये कि नागरिकता का मुद्दा बहुत अहम मुद्दा है। नागरिक और निवासी में अंतर है। मात्र निवासी होना नागरिकता नहीं देता। मात्र निवासी होने से हम नागरिकता के पात्र नहीं हो जाते। और क्योंकि ये बहुत अहम मुद्दा है, क्योंकि नागरिकता और निवासी होने में अंतर है, हमें ये जानना होगा कि नागरिकता है क्या, कौन इसके पात्र हैं, पात्रता के नियम क्या हैं, इसके फ़ायदे क्या हैं, इसके नागरिकता ना होने के नुकसान क्या हैं, और सबसे बड़ी बात, इन सबको जानते हुए हम ये जानेंगे कि नागरिकता की ज़रूरत क्यों है। मेरा जन्म हुआ, जहाँ जन्म हुआ वहाँ मेरा अधिकार है, क्या ऐसा है? और यदि नहीं है तो आखिर ऐसी क्या परिस्थितियाँ हैं जिसमें नागरिकता को लेकर कई संवैधानिक प्रावधान करने पड़ते हैं, कानूनी प्रावधान करने पड़ते हैं। नीरव मोदी या विजय मल्या जैसे लोगों के साथ कानूनी दांव पेच चलता रहता है। इन सबको हम समझने के लिए इस अध्याय को अच्छे से समझने का प्रयास करेंगे और जानने की कोशिश करेंगे कि नागरिकता का सही सही अर्थ क्या है। भारतीय और विदेशी नागरिकता के संबंध में दोनों में क्या अंतर है? मैं भारतीय हूं, वह विदेशी है, इसका अर्थ क्या हुआ? नागरिकता से इसका तात्पर्य है। पर क्या अर्थ हुए, क्या मायने हैं? विदेशी है मतलब हमसे कैसे अलग है? मात्र गोरी चमड़ी का है इसलिए, या मात्र अमेरिका में रहता है इसलिए, या कुछ और भी अंतर है हम में और उसमें? और कई बार तो ऐसे बहुत से लोग भारत में बड़े लंबे समय से बस गए हैं। मार्क तुली, जो बीबीसी के बहुत प्रसिद्ध संवाददाता, भारत में बस गए। जिम कॉर्बेट, जिनके नाम से बहुत प्रसिद्ध वाइल्ड लाइफ सेंचुरी उत्तर प्रदेश में है, और बहुत वर्ष भारत में रहे। एनी बेसेंट, प्रसिद्ध स्वतंत्रता संग्राम सेनानी महिला, जो विदेश से भारत आई। उसके अलावा मदर टेरेसा, उन्होंने तो अपना पूरा जीवन एक वयस्क होने के बाद भारत में गुजारा और नोबेल पुरस्कार मिला। अब ये मुद्दा ये भी आता है कि नोबेल पुरस्कार मदर टेरेसा को मिला तो उसका श्रेय भारतीय नागरिक होने के नाते उनको मिलना चाहिए, या उसका श्रेय वो जहां उनका जन्म हुआ था अल्बानिया में, तो क्या अल्बानिया की सरकार घोषित करेगी कि हमारे यहाँ के महिला यानी मदर टेरेसा को यह पुरस्कार मिला, नोबेल पुरस्कार? कौन उसका श्रेय लेगा, किस देश को इसका श्रेय मिलेगा?
सो, बहुत सारे सवाल मैंने आपके सामने उठाए और सवाल उठाने का मकसद प्रारंभ में ही ये था कि आपके मन में वो कौतूहलता हो, वो जिज्ञासा हो, ज्ञान पिपासा हो कि नागरिकता क्या है, इसके क्या मायने हैं, नागरिकता प्राप्त करने कैसे होती है, क्या-क्या तरीके हैं, और यदि नागरिकता प्राप्त करने के तरीके हैं तो नागरिकता को समाप्त करने के भी प्रावधान हैं। तो कब नागरिकता समाप्त हो सकती है, किन स्थितियों में, क्यों हो सकती है, और यदि समाप्त होती है तो इसका क्या मायने है उस व्यक्ति के लिए जिसकी नागरिकता समाप्त कर दी गई है। कई बार हम लोग कहते हैं कक्षाओं में, अच्छे नागरिक बनो। अच्छे नागरिक बनो का अर्थ क्या है, कौन-कौन से गुण एक अच्छे नागरिक में होने चाहिए, बुरा नागरिक कौन है, क्या मात्र एक अपराध उसने कर दिया तो बुरा नागरिक हो गया? तो बुरा नागरिकता में उसकी बुराई जो जोड़ी गई है, किस कानूनी प्रावधान के तहत उसे बुरा नागरिक कहा गया है, यह भी सोचने की बात है। और सबसे अंतिम बिंदु जो आपको जानना है, समझना है, वह विश्व नागरिकता। विश्व नागरिकता, ग्लोबल सिटीजन। ग्लोबल सिटीजन यानी अब तो विश्व को एक बहुत एक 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 गांव के रूप में देखा जाता है, एक बहुत इतना निकट हो चुका है विश्व, बहुत पास पास हो गया है, भौगोलिक दृष्टि से नहीं पर संचार माध्यमों के जरिए दुनिया बहुत सिकुड़ गई है। तो अब एक नई परिकल्पना सामने आई है कि दुनिया के लोगों को विश्व नागरिक होना चाहिए। तो इन सभी विषयों का हम अध्ययन करेंगे और जानने की कोशिश करेंगे कि क्या है। कल्पना करिए, पाकिस्तान का एक आदमी 10 साल भारत में रहता है और वो आतंकवादी निकलता है, तो क्या वो नागरिक है? क्योंकि 10 साल रह गया। और क्या पाकिस्तान की नागरिकता वो खो चुका है? तो सवालों का तो अंबार है। तो इस प्रकार अब हम आगे बढ़ते हैं कि आखिर नागरिकता के मायने हमारे लिए क्या हैं।